आज भी भारत में कायर बराबरी बनी हुई है ओची दीच बना हुआ है चुआ छूच बना हुआ है आज भारत में चपन लेए सोसर हो रहा है अक्तेयार हो रहा है भारत की जनता को नय नहीं मिलना है इसलिए कि बादा साथ डाक्तर भिंडियों, अम्बेट करजी कи बनागिया भरत का सम्मिधान? संपूर लुप के लागु नहीं किया गया, कि सम्मिधान में दिर गया कानून को, यह आज की सरकार, RSS की सरकार समात करती जा रही है, कि बीजेपी की सरकार, आरेसस की सरकार भारति संभुधान को खत갈 कर रही है, आरप्षयर को खत終कर रही है नहीं हो तरक esta जी ने जूम उन्होंने कह था, आज वो आपके सामने दिखाए देया है आजो फिर साथ पैस हो गया है कि यह सरकार भारत के संभिधान को देखना नहीं चाहती भारत के संभिधान में देवाए कानूर को खतर परने चाहती संभिधान करती हो आप सब्सक्राइब करती हो आप सब्सक्राइब करती हो भारत की बहुतर संभिधान की लोगों के लिए बराबर की भागी जारी दी है बाबा साथ डाक्टर भीमिणार अंबेक कर दी कि बनाएगे भारत के संभिधान और अरच्छर आज संभिधान को जा रहा है 26 नॉम्बर 1949 को बाबा साथ डाक्टर भीमिणार अंबेक कर दी बारत के संभिधान प्रत्रम प्रधान मंत्री पर्णी जवाहला लेहलो पतराष्ट पती डाक्टर गाजर प्रसाजी के हाथ में बारत के संभिधान को सोता था 10 2006 को हमारा भारत का संभिधान लागो हुआ हमारा भारत संभिधान संपूरीूप से लागो हुआ सा्थिए 26 सव डोलब Напर 59 क offended को समलिय्ज कि बारत पर्रतर बाज़्धलात फ़ुटे हो माई तो कर दया जाना था मैं तो कारिया चाती हो कि भारत के समी बहुजन समज ही नहीं चायो जिस चाती के हो, चायो जिस धर्म के हो, चायो जिस सप्रदाय के लग हो भारत देश संभिधान से चलता है इसलिए पोवे भारत वासियों को संभिधान दिवस, खुसी के दिवस की रुप में मनना चाहिए बड़ी दुख के साथ कहना पड़ता है कि भारत में दिवाली की छुटी, दसाया की छुटी, इद की छुटी तो होती है लेकिन संभिधान दिवस की चुटी आज तक भारत की सरकार नहीं किया हमारा देश अगर चल दा है तो भारत की संभिधान से चल दा है हमारे भारत के संभिधान पर अब दिवस की रूप में राष्ट्य चुटी सरकार को घोशित करना चाहिए यह मैं आज 26 नमबर को मैं माल करती हूँ संभीधान दिजस के उसकता हूँ साथ यह बावा साथ डाक्टर विद्राव अंबेर कर जी बारत के संभीधान में राजमियतिक, सामाजिक, आर्थिक मैं सब को ब्रावर रिकाजिकार दिया समता, सुपत्रता, पंदुत, नयर के अधारत पर भारत के संभीधान दिया लेकिन 26, 99 से आज तक वही लोग पाउस्ते रहे जो भारत के संभीधान को देखना नहीं चाते भारत के संभीधान में दिया गया कारूं को लागू रहे करना चाते जिसके कारण आज भी भारत में गयर ब्राबरी बनी हुई है ओच जीच बना हुआ है, चुआ छूट बना हुआ है आज भारत में जगन अप्राजों रहे है सोसर और रहा है, अक्तेजार और रहा है भारत की जंता को नहीं मिलना है इसलिए कि बारत ब्राब साथ डाक्तर धिम्राओ अम्बेत कर जी कैब बना गया भारत का संविधान संपुर्णों उठाए, लागू नहीं किया गया साथिया, अभी तो भारत का संविधान लागू नहीं हुआ है और इसके पहले ही भारत की संविधान में दिर अगय कानून को यह आज की सरकार, RSS की सरकार समयाख करती जा रही है साथ यू दोजार चैजा में, जब मैं साल सब्वें करके, मैं लोग समयाख में पहुची कुछ दिन तो मुझे लगा समझने में, जब मैं समझ पाई, तो मुझे लगा कि बीजेपी की सरकार, आरेसेस की सरकार, बारती सम्मिधान को खतम कर रही है, आरेचर को खतम कर रही है, बारती सम्मिधान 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 को तो संभीधान भारा की धारा ही रहे जाएगा अज बारत के संभीधान को देखना नहीं चाहती भारत के संभीधान को खतल करना चाहती शाद्या जब लोग समार में मुझे लगा कि कमा संभीधान को लोग संभीधान कराने के लिए बारत को आज़ात कराने के लिए बारत समार को अधिकार के लेने के लिए मैंने लिएंतर अंदोरों कि सुवाइब की मैंने दिल्ली में मने बोएंदोरों किया है लगनाओं में लाखों की संख्यों में मैंने लगनाओं में कांसीरा विसों कियों पॉर्ड में 26 November को पिछला साथ और 21 26 November को मने बाग परी रहली किया था उस रहले में बाबा सहब डाक्टर दिल्राओं अंदेर्टर जी के बात्र को बुरा थे कांसीरां साथ जी की पायन को बुरा थे 105 संद्राओं पबन समाथ की लोगों को साथियो मैं आज जो कारिक्रम हो रहा है मैं बहुत आंवारी हूँ मैं अपने सर्जटन के लोगों का, साधाब भाई का, सहिनिया साथ का, सहिनिय साथ का और तमाव हमारे इस सर्जटन के लोगों आयो हुए है ये पैता को रही थी, चब्वीस राम बर को दिल्ली के राम नीना मेदान में बाध बड़ी राइली होने जा रही थी लेकि चुनाओ को देखते हैं, दिल्ली के चुनाओ, गुज्राओ के चुनाओ, कई 500 के चुनाओ हो रहे थे जिसको देकर के, हम लोगों इसका देत आगे बढ़ाया है और आग के दिन एक कर्क्रम हो रहा था, कि चब्वीस रामे को नहीं रताएगा लेकि लोगों ने जोड़ देकर के कहा, कि हम अज़र सलसद हैं, बिदाइक बने हैं, जिना 57 बने हैं हमारा पॉज़न सबाद, पंच सबाद कर, पुर्भान मंत्री के कुर्सी पर, आई अप्रिसियस, दाक्तर रिजी दिया, लेकपाल, सिपाई, दोगा जो भी पदाद पर, हमारा पॉज़न सबाद, पॉज़न सबाद को पॉचने का मौकर मिला है, तो भारत के सम्विधान से मिला है, इसलिए सम्विधान, अगर आम इने ग्राउंड में, हम नहीं कर पा रहे हैं, तो जैंटर्मिन का पर, हम पॉज़न सबाद के लोग, इक जातन के मादब से सरकार की सार्ड खूलना चाते हैं, कि सरकार जो आज सबाद की पैरी हो गई है, उनको सुनाई में पस्ता है, आज जो केंड सरकार को जो सुनाई में पढ़ रहा है, उनको भी पता नहीं है, कि हमारा भारत का पहुज़न समाज, जिस दें चागेगा, घाएगा और संबिधान को रगो करानी के लिए, और अपर को रगो करानी के लिए, अपने आजादी को पानी के लिए, पूरा भारत में बहुतल समाज trzyμों इकत्uck रहाईंगे, शातना समाज के लोग समाजिक संगतन बना करके भारत इतना बड़ा देश है कि पूरे भारत में एक अकेलाद हुई बोजन समाथ को दरानी पाएगा इसलिए बाबा साथ का अनवाई बन करके बाबा साथ का सिपाई बन करके संगतन बना करके और पूरे भारत में साथियों मैं बहुत सुक्रा गुडार हूँ मैं इसको सरूट करती हूँ अपने समाजिक संद्टन राजिक संद्टन वालों का मापीर करती हूँ कि सारा बहुत समाज के लोग अब एक मंच पर संभिधान को बचानी के लिए अपना इगो खतम करें अपने इगो खतम करें अपना घमत खतम करें और सब लोग एक चूठो करके संद्टन को बचानी के लिए एक मंच पर आए साथियों में बताना चाहती हो कि वह 2014 में कि मैं 700 पर करके लोग समाज में परज़ी मुझे लगा कि हमारा संद्धान, हमारा अजिकार, हमारा अच्छे खत्रों में है तो मैं लोग समाज के अंदर अकेले ही संद्धान को बचाने के लिए अरफचर को बचाने के लिए बाउजन समाज को गुराब होने से बचाने के लिए सब्सक्राइब ने आराज को बुलिंद किया, आराज को उठाया, उस सब्सक्राइब लोग सब्सक्राइब तबाव हमारे पिछड़े जाती के साइच सब्सक्राइब अनसुची जाती के साइच सब्सक्राइब अनसुची जाती के साइच सब्सक्राइब अनसुची जाती के स किया सरकार ने हमारी बातों को सुनी किया ओम सांसक पो चौड करगें कि पूरे फ़ारत में बहुत हुड समात के नोगों को जगाने का कम किया साथियोच जागो साथी जागो McMahon वहाज़ को साथstatic अगर नहीं जागेंगे तो 2024 के बाद हमारे संभिधान, हमारा अधिकार हमारी आजादी खत्म हो जाएगी अगर चाहते हो अपनी सुचा, अगर चाहते है अधिकार अगर चाहते हैं सम्मान अगर चाहते हैं नहीं तो सभी बहुतन समाद के लोग एक मंच परा जाओ एक मंच परा जाओ मैं पीठे पीठे से पार्टी तो चोड़ा। आ है। ऐसे बाकात काम समाट के लोगों से मैं हमेरा कई करना चाहती हूँ कि आप लोग मुझा इस अंदोरन को चलाने के लिए मुझे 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 एक रुपिया मुझे मुझे ने कर आप एक रुपिया है मैं पूर भारत के भाइज нал์ हझो के लोगों से माठाय est aus सब्दोरन को चलाने के लिए लिक्षाणे के लिए तौजधाonceे सब्दोरन को चलाने के लिए मैं आप शोब radical करेंगे आप लोग समर्थन करेंगे благ क्या ऋसए में मैपीर ख़़ाज़े, कि दोहादार चोबिस हमारे और ये पास कम समय बचा है इस कम समय में मैं इपीर कर ओन और मैम चपार के क्यायर रखी खर्शी है कि अपने मीडिया भ़ायों सभी मैं आप्ीर करोंगी कि जो मैं बाल नहीं हूँ इस चेनल के माधिन से आप लोग समाथ को बताने का करूं करें जगाने का करूं करें कि हमारा हालत का समिदान ख़त्रे में है समिदान को बचाने के लिए लोकत्र को बचाने के लिए सबी बहुतन समाथ के लोग एक मज़ परा करके 2024 में या तो विकल्प बने और अगर विकल्प नहीं बनता हुए है तो विकल्प के साथ खड़े हो यह मैं आप लोगों से अपील करूँगी यह मैं आप लोगों से अपील करूँगी और जड़ी अपना इगो खटम नहीं किये तो यह तो खटम हो जाएंगे हमारा पहुजन समाथ खटम हो जाएगा एक केरो डाक्टर भीबरो अंबेर्करजी पूरे भारत के करूरा करूरा पहुजन समाथ के लोगों को आजादी दिये अधिकार दिये नो करें दिये प्रावर का हक दिये आज करोने लोगों मिलकर के पहुजन समाथ के लोग भारत के संविधान को बचाने के लिए अगर एक चूट नहीं हो तो हमारा बहुत कुछ नुक्सान हो चुका है इसलिए साथिये जागो साथियों जागो मापीर करूंगी कि अपने संगठन जो संगठन के तमसे आज जो कारकम हो रहा है ये कारकम जो मंच पर जंदर पैनर लगा हुआ है ये कोई पार्टी नहीं है लोग समझते होंगे ये पार्टी का कारकम है ये पार्टी नहीं है एक संदक्धन बना गया है उसमें तमाम सावाजिक संदक्धन तमाम राजीतिक दल के लोग एक साथ मंच पर आजकार करने सरीख हुए है जहाँ पर जो जंदर लेकर क्या है यह कहा गया था कि कोई भी पार्टी का बेनर मंच पर नहीं लगेगा जिसको समतन करना है जो राजीतिक दल के हमारे साथी है जो समदान तीवस मना रहे के लिए कई झंदा लगा हुआ है। और बाबा सभर अंवेद पलती सबकरी के फ़घ neurotसा वाय। को इक्था करेंगे और 23 daha 2023 जोजार जब़िस नउम्बर के 2023 को दिली के राम लीला क्राउन में पूरे भारत के पहुचन सबार के लोगों को हम लोगे यफ स्भारत के लोगों को हम लोगे एक चुट करेंगे और उसी मंच से Hond किया जाएगा कि अप सत्ता को समिदार भी ओनी सरकार को रोकिने के लिए उसमिश तरह लेता है हमारे मचिपर होंगे इनी सत्ता के साथ जादा सेर्नन जादा नहीं कहते हैं मैं अप्री बारी को द्राम देने चाहती हूँ कि जज़वसों के सहाधत को क्या पूछिए अब तो हमने भे हाथों में सेर ले लिया, कतल होने से आखिर, कहा तक दोनों के महले में घर ले लिये, इन्ही सब्थों के साथ। कि वर्त कहता है कि थोरों बदल जाएए। अब एक कुछ भी नहीं हुआ, तो सबल जाएए। घर बना करके जिसको बाबा साब अम्बेट कर जी ने दिया आज जो भायमान कहता है घर से निकल जाए अब आबा साथ को यह दिया हो संभीधान को बचाने के लिए करें इसाथ संभीधान के लिए जिन्दाबाद जिन्दाबाद अबाब साथ कर जी अमार रहे करता है